इस उत्त्रप्रदेश की बरवादी के लिए जिम्यदार मुख्य मंत्री है परेटन मंत्री नहीं है परेटन मंत्री कब दूसरे के साथ परेटन कर लेंगे पता ही नहीं आपको पहले भी परेटन कर चुके हैं वो अगर याद हो आपको तब आप नौकरी में नहीं रहे होगे और वो परेटन कब करेंगे मैंनपुरी से परेटन मंतरी ने समाजवादी पार्टी को जिताया तो मैं होसी नहीं है कहीं अंदर ये अंदर समाजवादी पार्टी से मिला हुआ दा परेटन मंतरी ये बात नहीं बोलनी चीज़ थी लेकिन बोल दे क्या पता हमारे पत्रकाई सारी ने गुस्ता दिला दिया तो बोल दिया हैं तो आप मूलैंकन क्या है जो तस्वीरे आ रही है जो हमारे कायकरता जानकारी दे रहे हैं और जो वाटसेप पे हमारा वर्कर खेत में खड़े हो करके फोटो भेज रहा है मुझे आदम कॉलकता में था हमारे कायकरता ने मुझे ललित पूर में जिस तरीके से ओला वरिस्टियूस की जानकारी दी मैंने पार्टी की तरफ से अपनी तरफ से मांग की किसानों का जो नुकसान हो उसकी भरपाई हो उसके बात तो लगाता उत्तप रिसमे जासी से इटावा से लखनो से हर जगे से वर्कर ने तस्वीरे भीजी हैं हम तो किवल जानकारी ओंग कर सकते हैं इस देर सरकार को जो नुकसान हुआ है उसकी भरपाई करनी चाहिए जो इधर फसलकार नुकसान हुआ हो उसकी भरपाई करनी चाहिए और सरकार बताए कि आलू कितना खरीदा है मैं खुद कन्नौश की सबसे बड़ी मंडी पर गया और मैंने खड़ा होकर के पूछा वहाँ पर जो आरतिया खड़े थे, जो किसान मौजूद थे, कि आपने बताईए, सरकार ने आलू कितना खरीदा, सब ने हाथ खड़े कर दिये, कि आलू कुछ भी खरीदा ने गिया, एक हजार से ज्यादा पैकेट हमारे यहां रखे हुए और किसानों का खेट में था उस समय आलू, तो आलू कभी नुक्सान हुआ, उसी समय मैंने मन्डी डारेक्टर से बात की, मन्डी डारेक्टर कहते हैं कि हम तुरंद खरीद बा लेंगे, मैंने दुबारा जानकारी हासिल करनी चाही, कोई आलू ने खरीदा गया, छोड़े बाई जो एलैक्टर कमिशन में आप जाईए हमने तो शिकायत किये, उनको जवाब भी दिया है